नमस्कार दोस्तों, मैं Sushma कुशवाहा, मेरे चैनल Sushma अपनी Rasoi एवं लाइफ स्टाइल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ मसाला ब्रेड टोस्ट की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। यह खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होने के साथ साथ बहुत ही जल्दी बन जाता है। मसाला ब्रेड टोस्ट चाय के साथ नाश्ते में खाने के लिए एक बेहतरीन विकल्प है। आप इसे कभी भी बनाकर खा सकते हैं। अगर मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि रेसिपी आपको कैसी लगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो देर ना करते हुए मैं मसाला टोस्ट बनाना शुरू करती हूँ। ब्रेड मसाला टोस्ट बनाने के लिए मैं ले रही हूँ स्लाइस ब्रेड, एक टमाटर, एक प्याज, एक शिमला मिर्च, दो हरी मिर्च और थोड़ी सी धनिया पत्ती बारीक टुकड़ों में काट ली हूँ और एक कटोरी बेसन भी रख ली हूँ। बेसन को एक बर्तन में डाल के उसमें कटी हुई प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च, हरी मिर्च और धनिया पत्ता डालकर मिक्स कर ले रही हूँ। अब उसमें स्वाद अनुसार नमक, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर डालकर मिक्स कर ले रही हूँ। अब इसमें एक छोटी चम्मच अजवाइन भी क्रश करके डाल दे रही हूँ। फिर इसमें थोड़ी थोड़ी पानी डालकर मिक्स कर ले रही हूँ। ब्रेड में लगाने के लिए हमारा मिश्रण तैयार हो गया है। यहाँ ध्यान रखनी है कि यह मिश्रण ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए। अब इस मिश्रण को मैं ब्रेड पर एक तरफ से चम्मच की सहायता से लगा दे रही हूँ। मैं मसाला ब्रेड टोस्ट को तेल में डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ, इसे मैं फ्राई पैन में बहुत ही कम तेल में बना रही हूँ। तो एक फ्राई पैन में थोड़ी सी तेल डालकर मैं ब्रेड को रख दे रही हूँ। फिर ब्रेड के दूसरे तरफ से मिक्सचर लगा दे रही हूँ। अब हल्की आंच में ब्रेड को सुनहरा होने तक सेक ले रही हूँ।
मैं पहले ब्रेड को फुल साइज में ही मिक्सचर लगाकर सेक ली थी। अब मैं दूसरे ब्रेड को दो टुकड़ों में काटकर तिकोना आकार बनाकर सुनहरा होने तक सेक ले रही हूँ। आप तिकोना या फुल ब्रेड अपने मनपसंद आकार में बना सकती हैं। देखिए हमारा मसाला ब्रेड सिक कर कितना सुंदर सुनहरे कलर का हो गया है। लीजिए, मसाला ब्रेड खाने के लिए तैयार हो गया है। इसे आप सुबह शाम या फिर जब भी कुछ चटपटा खाने को दिल करे तो झटपट बनाकर हरी धनिया की चटनी या टोमेटो सॉस के साथ खा सकते हैं। दोस्तों, अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो में लाइक कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाएं ताकि आप हमारे आने वाले नए वीडियो को देख सकें। धन्यवाद।